तो Java लैंग्वेज सीखने की सीरीज़ में आज हम लोग देखने वाले हैं इनकैप्सुलेशन का टॉपिक, और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है आपके इंटरव्यू पॉइंट ऑफ व्यू से भी और as a learning point of view से भी। तो यहाँ पे बेसिकली हम लोग क्या करेंगे, इसको दो वीडियो में कवर करेंगे। एक वीडियो में बेसिकली हमारा ओवरव्यू रहेगा कि इनकैप्सुलेशन बेसिकली क्या करता है, यहाँ पे हम लोग एग्जाम्पल भी देख लेंगे, और एक और इसको हम लोग कवर कर लेंगे getter setter method के साथ, वो भी हम लोग देखेंगे कि क्यों करेंगे। वो इसलिए क्योंकि यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें जानने के लिए और एक वीडियो में इसको पॉसिबल नहीं है कवर कर पाना। तो इनकैप्सुलेशन से रिलेटेड आपके बहुत सारे टॉपिक हो जाते हैं। एक आपका इनकैप्सुलेशन खुद होता है, इसी में आ जाते हैं getter setter, इसी में आ जाते हैं आपका अब्स्ट्रैक्शन के साथ इम्प्लीमेंट करना, फिर पैकेजेस के साथ इम्प्लीमेंट करना। तो इनकैप्सुलेशन बहुत सारे टॉपिक को कवर भी कर लेता है। तो यहाँ पे सबसे पहले समझते हैं इनकैप्सुलेशन होता क्या है। देखिए, बहुत सारी जगह पे आप रीड करोगे तो वहाँ पे पता ही नहीं चल पाता है कि उसका मीनिंग क्या है। जैसे आपको दिख जाएगा wrapping each code and data into a single unit, लेकिन इसका मीनिंग ही पता नहीं चल पाता है कि ये कहना क्या चाहता है। तो देखिए, यहाँ पे रैपिंग का मतलब आप बोल सकते हो प्लेसिंग या फिर राइटिंग या फिर keeping code and data into a single unit. Single unit कहने का मतलब है सिंगल क्लास में या फिर सिंगल प्लेस में, एक ही प्लेस में कोड को प्लेस कर देना या हमारे टर्म में लिखना। हम लोग टाइप ही तो करते हैं ना, तो हमारे टर्म में एक ही क्लास के अंदर कोड को प्लेस कर देना या फिर लिखना, इसी को हम लोग बोल देंगे इनकैप्सुलेशन। तो हम लोग इनकैप्सुलेशन करते हैं क्यों है? हम लोग बेसिकली इनकैप्सुलेशन करते हैं to control over data, data के ऊपर कंट्रोल करने के लिए। अब इसका क्या मतलब है कंट्रोल करने का, ये भी हम लोग देखेंगे, लेकिन फिलहाल आप समझ लीजिए कि इनकैप्सुलेशन का यूज कर लेते हैं हम लोग डेटा को कंट्रोल करने के लिए। साथ ही में यहाँ भी एक टर्म मिलेगा कहीं कहीं पे आपको, डेटा को हाइड करने के लिए। तो डेटा को हाइड करने का क्या मतलब है कि जो आपने लॉजिक लिखा है या फिर जो चीज़ आपने इंप्लीमेंट किया है इनकैप्सुलेशन में, वो इस वे में हो कि डेटा को अनऑथराइज एक्सेस नहीं किया जा सकता है। अब ये अनऑथराइज एक्सेस क्या है, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो देखिए, इसके लिए सबसे पहले यहाँ पे कॉन्सेप्ट आता है एक्सेस मॉडिफायर, ये भी हम लोग पढ़ेंगे आने वाले वीडियो में। और यहाँ पे हम लोग कवर कर लेंगे दो टॉपिक, एक पब्लिक और एक प्राइवेट को। तो देखिए, इसी के थ्रू हम लोग इनकैप्सुलेशन को अचीव करते हैं। डेटा को हम लोग बना देते हैं प्राइवेट, वो कैसे बनाते हैं वो भी देखेंगे इसी वीडियो में। तो यहाँ पे बेसिकली हम लोग डेटा को प्राइवेट बना के उसको कंट्रोल कर सकते हैं। अभी तक जो भी हम लोग कोड लिख रहे थे वहाँ पे डेटा हमारा पब्लिक होता था। अब ये पब्लिक कहने का क्या मतलब है कि उसको उस क्लास के बाहर एक्सेस कर सकते हैं। अब इसका क्या मतलब है उस क्लास के बाहर इसको एक्सेस कर सकते हैं, वो भी देखेंगे हम लोग। क्योंकि अभी तक जो भी हम लोग कोड कर रहे थे वहाँ पे हम लोग डायरेक्टली मेंबर्स बनाते थे क्लास में और उसको डायरेक्टली एक्सेस कर लेते थे। साथ ही में कहीं कहीं पे हम लोग मेथड भी बना लेते थे, मेथड को कॉल करवा लेते थे। लेकिन यहाँ पे हमें एक्सेस मॉडिफायर का कॉन्सेप्ट लेके चलना है इनकैप्सुलेशन के लिए।
ठीक है। और साथ ही में यहाँ पे जैसे मैंने आपको बताया कि इनकैप्सुलेशन को अब्स्ट्रैक्शन के साथ भी लिंक किया जाता है, कि अब्स्ट्रैक्शन आप अचीव कर सकते हो बाय यूजिंग इनकैप्सुलेशन, ऐसा ही बोला जाता है। तो ये अब्स्ट्रैक्शन क्या है ये भी हम लोग पढ़ेंगे आने वाले वीडियो में, लेकिन फिलहाल के लिए आपको ओवरव्यू समझ में आना चाहिए। तो यहाँ पे आपको डेटा को प्राइवेट करना होता है, getter setter method यूज कर लेने होते हैं। इंप्लीमेंटेशन कहीं कहीं पे आपको टर्म देखने को मिलेगा तो वो बेसिकली अब्स्ट्रैक्शन से रिलेटेड बोल रहा होता है कि अब्स्ट्रैक्शन को आप अचीव कर सकते हो by using encapsulation, full abstraction. तो फुल अब्स्ट्रैक्शन क्या है वो भी हम लोग देख लेंगे आने वाले वीडियो में। और यहाँ पे पैकेजेस के साथ भी आप लिंक कर लेते हो इनकैप्सुलेशन। ये पैकेजेस क्या है ये भी हम लोग पढ़ लेंगे आने वाले वीडियो में, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक हो जाता है कॉम्प्लेक्स डेटा को हैंडल करने के लिए। ऑल राइट, कॉम्प्लेक्स डेटा बोलिए या फिर बोलिए बहुत सारे फाइल आपके पास हो तो उसको हैंडल करने के लिए आप पैकेजेस का यूज कर लेते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले एक कोड के थ्रू हम लोग इनकैप्सुलेशन को समझ लेते हैं। यहाँ पे अभी क्या बताया हमने कि एक ही प्लेस में कोड को लिखना, मतलब एक क्लास हम लोग बनाएंगे और उसी में हम लोग सारे कोड को लिखेंगे। तो यहाँ पे एक जल्दी से फाइल बना लेते हैं, क्लास, इसको रख लेते हैं हम लोग स्टूडेंट के नाम से, public static void main finish. यहाँ पे देखिए क्या बोल रहा है, रैप करना या फिर प्लेस करना या फिर राइट करना एक ही क्लास के अंदर। तो यहाँ पे क्लास बना लेते हैं, क्लास स्टूडेंट यहाँ पे हमने बना लिया ना, तो यहाँ पे एक्चुअल में किसी और नाम से लेना था लेकिन कोई दिक्कत नहीं, यहाँ पे दूसरा रख लेते हैं। यहाँ पे सपोज हमने कर लेते हैं बुक, ठीक है, और बुक की आईडी यहाँ पे दे लेते हैं, तो इंट आईडी कर लिया एक, और एक कर लेते हैं स्ट्रिंग बुक का नेम, तो स्ट्रिंग नेम कर लिया। ऑल राइट, और यहाँ पे हमने क्या किया, जो हम लोग अभी तक यूज करते आए हैं इसका ऑब्जेक्ट बना सकते हैं। तो यहाँ पे book b equals to new book कर लिया, और यहाँ पे हम लोग बी डॉट सपोज यहाँ पे आईडी को 101 करते हैं। अब ये हम लोग क्यों लिख रहे हैं ये भी आपको पता चल जाएगा। तो एस वाई एस ओ के थ्रू यहाँ पे बी डॉट I D करके इसको हम लोग पहले प्रिंट करवाते हैं। तो प्रिंट करवाने के लिए यहाँ पे आप रन एज जावा एप्लीकेशन, तो देख सकते हो यहाँ पे 101 आ गया। तो यहाँ पे ये जो हमने बनाया ना मेंबर आईडी और नेम, ये हम लोग यहाँ पे एक्सेस कर ले रहे हैं। मेन मेथड जो है ये वाला जो है, या फिर इस क्लास को बोल सकते हो, हमने क्या किया, इस क्लास को बनाया और इसको हम लोग एक अलग क्लास के अंदर मेन मेथड के अंदर यूज कर ले रहे हैं। तो ये क्या हो गया, बाय डिफॉल्ट ये पब्लिक हो गया, इसीलिए वो एक्सेसिबल है। यदि यहाँ पे पब्लिक कीवर्ड भी लिखोगे और यहाँ पे आप रन करवाओगे तो सेम रिजल्ट आपको मिलेगा। तो बाय डिफॉल्ट डेटा जो होते हैं वो पब्लिक होते हैं, जो भी हम लोग मेंबर्स बनाते हैं, इसीलिए उसको हम लोग एक्सेस कर लेते हैं।
लेकिन यदि यहाँ पे इसको आप प्राइवेट बनाते हैं, यहाँ पे एक कीवर्ड होता है प्राइवेट, इसको भी हम लोग डिटेल में देखेंगे एक्सेस मॉडिफायर को, जो मैंने यहाँ पे बताया आपको, पब्लिक, प्राइवेट, प्रोटेक्टेड और डिफॉल्ट। तो जब यहाँ पे हम लोग डेटा को प्राइवेट कर देते हैं फिर इसको एक्सेस कर पाना डिफिकल्ट है। यहाँ पे आप देख भी सकते हो, यहाँ पे रेड सब दे रहा है, क्या बोल रहा है, the field book is not visible. ठीक है, आप डायरेक्टली यहाँ पे एक्सेस नहीं कर सकते हो। जावा एप्लीकेशन करोगे तो आपको यहाँ पे सेम वही एरर देगा। ठीक है, इज नॉट विजिबल का एरर दे रहा है, unresolved compilation problem. All right, तो इसीलिए यहाँ पे क्या करना पड़ता है आपको, यदि डेटा को आपको एक्सेस करना होता है पब्लिकली तो यहाँ पे आप पब्लिक ले लेते हो। ओके, अब यहाँ पे क्वेश्चन अराइज होता है कि यदि यहाँ पे प्राइवेट हो तो फिर एक्सेस कैसे कर सकते हैं। तो उसके लिए यहाँ पे हम लोग getter setter method यूज करते हैं और साथ ही में मेथड बना के इसको एक्सेस कर लेते हैं। जैसे सपोज यहाँ पे हमने बनाया वॉइड डिस्प्ले, ठीक है, और यहाँ पे constructor मैंने आपको बता रखा है, ठीक है, डिस्प्ले किया, यहाँ पे हम लोग भेज देते हैं इंट आईडी, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, बी डॉट डिस्प्ले को कॉल कर लेते हैं और डिस्प्ले में ही यहाँ पे पास कर लेते हैं 101, ठीक है। तो 101 पास करने के बाद ये 101 यहाँ पे आएगा और ये जो आईडी है ना इसी में असाइन कर लेते हैं this dot ID equals to ID. All right, एक मेथड बनाया और उसी मेथड को यहाँ पे हमने यूज कर लिया, ठीक है, कॉल करवाते वक्त, और यहाँ पे डेटा पास कर दिया 101। अब यहाँ से यदि आपको यहीं पे प्रिंट करवाना है, S Y S O control space enter, और यहाँ पे सपोज हमने कर दिया कंट्रोल we, ठीक है, और यहाँ पे इसको हमने सपोज रिमूव कर दिया। तो इसमें क्या हुआ, इसमें उसकी वैल्यू को आपने असाइन कर दिया जब आपने एक मेथड को कॉल करवाया, क्योंकि मेथड जो है वो बाय डिफॉल्ट क्या है, पब्लिक है, ये जो मेथड है वो पब्लिक है, तो मेथड को हम लोग तो एक्सेस कर सकते हैं। तो मेथड को एक्सेस करने के साथ ही यहाँ पे हमने डेटा भेज दिया। अब यदि यहाँ पे आप रिटर्न करवाते तो वो भी पॉसिबल था। यहाँ पे रिटर्न करवाने के लिए आप क्या करते हैं, यहाँ पे चूंकि आप डेटा भेज रहे हो इंट टाइप का, तो इंट यहाँ पे लिख लेते हैं। और आपको मैंने बताया था कि जब यहाँ पे आप कुछ रिटर्न करवाते हो तो यहाँ पे आप रिटर्न केवल लिखोगे और यहाँ पे दिस डॉट आईडी, ऑल राइट, तो जब ये रिटर्न होगी वैल्यू तो ये वैल्यू यहाँ पे आएगी वी डॉट डिस्प्ले। तो इसको अब हमें प्रिंट करवाना है, तो चाहो तो आप डायरेक्टली यहाँ पे system dot out dot print लिख लीजिए, या फिर यहाँ पे एक वेरिएबल ले लीजिए इंट डेटा ले लीजिए, ठीक है। तो डेटा पे वैल्यू आ गई S Y S O control space, और यहाँ पे डेटा को आप प्रिंट करवा लीजिए। तो यहाँ पे रन एज Java एप्लीकेशन, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए ये जो हमने वैल्यू असाइन किया ना, इसी को हम लोग बोल देते हैं सेट, वैल्यू को सेट करना, ठीक है। और यहाँ पे जो हम लोग रिटर्न करवा रहे हैं इसी को आप बोल सकते हो गेट करना। लेकिन यहाँ पे हम लोग दोनों के लिए अलग-अलग से मेथड को हैंडल करते हैं। उससे क्या होता है, हमें कॉन्फ़िगर करना इजी होता है डेटा को, और बहुत सारे कॉम्प्लेक्स प्रॉब्लम को वो अच्छे से हैंडल कर पाए, इसलिए भी वहाँ पे यूज कर लेते हैं हम लोग getter setter method. तो उसके लिए यहाँ पे हम लोग आने वाले वीडियो पे देखेंगे, लेकिन फिलहाल के लिए यहाँ पे आपने देखा कि डेटा को हम लोग प्राइवेट बना के उसको एक्सेस कर लेते हैं बाय यूजिंग मेथड। ओके, तो उम्मीद है वीडियो जरूर अच्छी लगी होगी। सब्सक्राइब जरूर कर लेना चैनल को। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you, happy learning.